जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, Aditya Thackeray को Corona हो चुका है। अब आप यही सोच रहे हो, मुझे पता है कि अरे Aditya Thackeray को Corona हो गया और वो भी कैसे, एक इतना भैया व्यक्ति इतने समय से जब Corona चरम पे था, पीक पॉइंट पे था, मुंबई की स्थिति खराब थी, ये व्यक्ति बचा रहा, इसको Corona नहीं होता। और अब भैया Corona की स्थिति थोड़ी शांत होती नजर आ रही है, उतनी वैसी स्थिति नहीं है जब एक टाइम पे था, तो इसको Corona हो गया, ऐसा ऐसा क्या? बाकी तो बीमारी है, बोल के नहीं आती, कभी भी आ सकती है, बट यहाँ पे थोड़ा सा दाल में काला नजर आता है, उस चीज़ को समझो। ये Aditya Thackeray सुशांत के केस से इसका नाम निकल के आया इस व्यक्ति का, कि Sushant Singh Rajput का जो मर्डर हुआ उसमें आवाज़ यही जा रही है कि Aditya Thackeray लिप्त हैं, क्योंकि Aditya Thackeray की जब बातें होती है, जब करजत फार्म हाउस पे जाता है मैटर, जब स्टीव पिंटो आके बात करते हैं कि वहाँ पे भैया चाइल्ड ट्रैफिकिंग का रैकेट चल रहा है, जहाँ पे बड़ी बड़ी एनजीओज भैया लिप्त हैं, एनजीओ की बात आती है तो Aditya Thackeray भैया बहुत सी एनजीओज की मदद करते हैं, तो इस वजह से इस व्यक्ति के ऊपर सबका शक जाता है। फिर हम चले जाते हैं भैया Aditya Thackeray की Instagram प्रोफाइल पे, जिसमें वो कंबोडिया की उस सड़क पे दिखाई देते हैं जो भैया बदनाम है ड्रग्स का धंधा करने के लिए। तो लोगों के मन में शक क्यों ना हो, क्योंकि भैया ये एक पॉलिटिकल फिगर है, एक भैया पब्लिक फिगर है, और जब ये व्यक्ति गलत करेगा तो लोगों की निगाहें जाएंगी, प्रश्न भी बनेगा कि आप आखिर क्यों गलत चीज़ों में लिप्त हो, आखिर क्या है इसके पीछे का राज जो कि आप छुपा रहे हो। अब लोगों के मन में बहुत सवाल है, लोग सवाल पे सवाल कर रहे हैं कि Aditya Thackeray कहीं कातिल तो नहीं सुशांत का, है ना, और कोई गलत नहीं है, ये सवाल आ सकता है, सभी के मन में आएगा जब आप इतनी गलत चीजों में लिप्त नजर आओगे तो। अब यहाँ पे क्या होता है कि इस इनके मित्र Aditya Thackeray के इम्तियाज खत्री, जिनका नाम भैया आया कि ड्रग्स मामले में, जब भाई अशोक सरावगी सरावगी जी कह रहे हैं कि ये जो ड्रग्स का जो पूरा धंधा चला रहा है बॉलीवुड में और पूरा भैया पॉलिटिक्स में, ये है इम्तियाज खत्री। इम्तियाज खत्री का दोस्त राहुल जो कौन है, वो भी इसमें भैया पूरा का पूरा जुड़ा हुआ है इनकी युवा सेना में Aditya Thackeray की, जो भैया जस्टिस फॉर रिया का रोना रो रहा था और इस ड्रगी का दोस्त है। तो ये पूरा का पूरा एक पैंतरा चल रहा है, ये पूरा का पूरा इनका एक भैया जंजाल चल रहा था। अब Aditya Thackeray आज देखो कैसे डरा है, ये समझना, ये है मेन लिंक। MANSUKh HIREN की मृत्यु होती है, Sachin Vaze आज गिरफ्तार है, Sachin Vaze राज पे राज खुल रहा है, एटीएस चाह रही है Sachin Vaze की कस्टडी मिल जाए और एनआईए देने को राजी नहीं है। एटीएस चली गई कहां पे, high court, special NIA court चली जाती है, जहां पे बोलती है कि ये कस्टडी हमें दे दी जाए क्योंकि हमें इसकी जो मर्डर हुआ है इसकी जांच करनी है, Sachin Vaze इसका मुख्य आरोपी नजर आ रहा है तो उससे पूछताछ करनी है। एनआईए की जो स्पेशल कोर्ट है वो आज भैया इसके ऊपर कहती है कि भाई 25 तारीख तक की कस्टडी एनआईए के पास है, उसके बाद इस पर बात करेंगे। लेकिन यहाँ पे देखो एनआईए 10 कदम आगे है, मैं क्लियर कहूंगा 10 कदम आगे। कैसे? एनआईए आज ही, मतलब पहले ही इन्होंने लगा दिया था, जैसे कि मैंने आपको बता दिया था एनआईए के पास जाने वाली है, जो सोर्सेज के हवाले से 100% आ चुकी थी कि वही लेंगे, तो हम आपको एक खबर 4 दिन पहले बता चुके थे, जो आज कंफर्म हो गई कि एनआईए ने ले लिया है MANSUKH HIREN का मर्डर वाला केस। तो यहाँ पे अब एटीएस की ये वाली चाल विफल हो जाती है जब वो Sachin Vaze को कस्टडी में लेना चाह रहे थे, समझ गए। अब MANSUKH HIREN का जो भैया मर्डर हुआ है इसकी जांच भी एनआईए कर रहा है, तो अब वो Sachin Vaze की कस्टडी नहीं देगा एटीएस को, यानी कि वो किसी भी तरीके से Maharashtra सरकार के टच में जो एजेंसी है उनसे दूर रखना चाह रहा है, क्योंकि वो जानते हैं जैसे ही भैया Sachin Vaze और जो बड़े बड़े प्रभावशाली ये लोग बैठे हैं बहुत ही ऐसे हैं, जब आप यहीं पे समझ गए ना रैकेट चला रहे हैं एक्सटॉर्शन का, और हजार हजार करोड़ का पूरा रैकेट है, सौ करोड़ तो एक एएसआई लाके दे देता है ये Sachin Vaze. तो आप यहां पे इस चीज की गंभीरता को समझो, बहुत गंदगी फैली हुई है। जब चाइल्ड ट्रैफिकिंग, प्रोस्टिट्यूशन, ये सब तो कुछ नहीं है, आप समझ रहे हो, सौ करोड़ एक व्यक्ति और ऐसे कितने भैया बड़ा रैकेट से हजार हजार करोड़ मामूली बात है, ये राजनीति में बैठे हुए लोग कर रहे हैं। तो ये बॉलीवुड का जब ये साथ दे रहे हैं ना यही सारे लोग गलत करने वाले, तो आप यहीं पे समझ जाओ। उसके बाद आप भैया इस बॉलीवुड की प्रशंसा करोगे, सबसे बड़े मूर्ख होंगे। तो MANSUKH HIREN की मृत्यु का भैया आज पीटीआई एक बहुत बड़ा खुलासा करता है, जिसमें वो कहता है कि जांच में ये पाया गया है कि MANSUKH HIREN की जब मृत्यु हुई थी उससे पहले उन्हें ड्रग्स दिया गया था। यहीं पे एकदम से स्टोरी में टर्न आता है कि MANSUKH HIREN जो अभी तक ये लग रहा था कि भैया ये एक जो गाड़ी, विस्फोटक गाड़ी मुकेश अंबानी के घर के बाहर रखी, जिसको ये समझा जा रहा है कि धमकाने के लिए या फिर हो सकता है कोई आतंकी साजिश ही करना चाह रहे हो, वहां पे एक बॉम्ब ब्लास्ट करना चाह रहे हो, बट डेटोनेटर नहीं थे, बट जो भी इनकी साजिश थी। अब इसके ऊपर क्या हुआ, ये नया जो यू टर्न आया है, ये जो टर्न आया है, ट्विस्ट आया है कहानी में कि ड्रग्स था, ठीक है। अब ड्रग्स की बात आती है, जैसे मैंने आपको बताया इम्तियाज खत्री, Aditya Thackeray जो कंबोडिया की उन सड़कों पे भैया कुछ कर रहे थे, तो इन व्यक्ति का जब नाम आता है तो यहां पे आज इनका कोरोना वायरस से पीड़ित हो जाना कुछ हजम नहीं होता है। क्यों? क्योंकि भाई एनआईए यहां पे जांच कर रही है, यहां पे कोई साधारण एजेंसी नहीं है जहां पे आपका प्रभाव चल जाए। एनआईए भैया टेररिज्म को, एंटी टेररिज्म के लिए बैठी है, और वो भी सख्त है ना, बहुत सख्त। तो यहां पे Aditya Thackeray को जुकाम हो जाना, कोरोना हो जाना, क्लियर ये दर्शाता है कि ये डर चुके हैं। एक तरफ Uddhav Thackeray जी की डरी पड़ी है क्योंकि कब भैया सरकार चली जाए, पैरों तले जमीन खिसक जाए। यहां पे anil deshmukh जी की फटी पड़ी है और शरद पवार जी दिल्ली में बैठे हैं, जिनका तो स्थिति बहुत ऐसी हो चुकी है, वो तो बोल रहे हैं सीधे कि भैया सरकार गिराओ। अब गिरेगी, ये भी आपको बता दूं, आने वाले कुछ दिनों में ये सरकार गिरनी तय है, ठीक है, क्योंकि कांग्रेस ने मांग कर दी है कि ये भैया anil deshmukh जो है ये रिजाइन करें तो दूसरा व्यक्ति आए। बट अब देखो वही बात है ना, एनसीपी यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा दिमाग खेल रहे हैं इन तीनों सरकारों में वो है शरद पवार। आपने शरद पवार को मूर्ख समझ लिया तो सबसे बड़ी गलती कर दी। इतने बड़े गलत चीज़ों में लिप्त रहे हो, कितना ही कुछ रहा हो इनका, लेकिन दिमाग से ये कभी पकड़ में नहीं आते हैं। तो अब यहाँ पे भाई ये जो इनकी बदनामी है ना, anil deshmukh का भैया रेजिग्नेशन की मांग उठना, इनके ऊपर आरोप लगना, ये जो एक्सपोज हो गए, आज पकड़ में आ चुके हैं, तो ये जो इनको दिक्कत हो गई शिवसेना के साथ गठबंधन करने का, तो इसकी सजा इन्हें भुगताएंगे ये। मैं गारंटी से कह रहा हूं आपको कि शिवसेना को छोड़ा नहीं जाएगा, Uddhav Thackeray को छोड़ा नहीं जाएगा। और अब आप यहीं पे समझ जाओ, जब मैंने इतना ही कह दिया तो, कि Uddhav Thackeray के दिन आ चुके हैं, उनके बेटे को हो चुका है कोरोना पॉजिटिव। तो बहुत से लोग कह रहे हैं कोरोना से मर जाए, बहुत से लोग कह रहे हैं कोरोना पॉजिटिव होके मर मत जाना, अभी तो तेरे को सीबीआई सजा देगी। मैं तो बस यही कहूँगा, देखो कर्म जो है करोगे ना वैसा आप भुगतोगे भी। अच्छे कर्म करते तो अच्छा जीवन व्यतीत करते, अच्छा भुगतते, बट अच्छे कर्म नहीं थे आपके, इस वजह से आप आज ये सब चीज़ें भुगत रहे हो। बाकी दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और इसको शेयर करो। शेयर करना इसलिए आवश्यक है क्योंकि आप जब शेयर करते हैं, बाकी तो नॉर्मली आप लोग मुझसे पूछते हो कि, तो यार दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है और मैं आपसे आशा, बाकी दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है और जाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करो। शेयर करते हैं जब आप मेरे वीडियोस को तो मुझे मदद मिलती है ना। बाकी दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है और आपसे मैं जाने से पहले एक रिक्वेस्ट ज़रूर करना चाहूँगा कि आप मेरे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें। जितना आप शेयर करोगे उतना मेरे चैनल को ग्रो होने में मदद मिलेगी। आप मेरे को Facebook, Twitter, इंस्टा पे फॉलो भी कर सकते हो और करो, मतलब मुझसे जुड़ो आप इंस्टा और Twitter पे तो स्पेशली जुड़ो, और वहाँ पे आप मुझसे डीएम के थ्रू भी जुड़ सकते हैं और मेरा जो Telegram Group है आप वहाँ पे भी जुड़ सकते हैं। Dil Se Dil Tak YT उसका यूज़र नेम है और यहाँ पे जो मेरे सोशल मीडिया अकाउंट्स है उसका हैंडल आपको दिख जाएगा। जय हिंद।